अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आपको मैं ऐसी चाट बनाना सिखाऊंगी जो आपका दिल जीत लेगी, आपको खुश कर देगी। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही अच्छी और झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है ये। और Ramdan के लिए तो बहुत ही अच्छी है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी और कम टाइम में तैयार हो जाती है। चलिए हम तैयार करते हैं अपनी रेसिपी, जिसके लिए हम लेंगे चार आलू दरमियाने साइज़ के। इसके बाद हम इनको वॉश करके अच्छे से धो के इनको बॉईल करने रख देंगे। इनको हम ढक के बॉईल करेंगे, ठीक है, ताकि जल्दी ये गल जाए। ये देखें, ये हमारे आलू गल चुके हैं। इस तरह से हम छुरी से या नाइफ से हम इसको कट करके चेक कर लेंगे कि ये हमारे गले हैं कि नहीं, ठीक है। ये हमारे आलू गल गए हैं। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। इनको थोड़ी देर हम ठंडा होने रखेंगे, इनको छील के कट कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऑयल डालेंगे। ये देखें, इस तरह से हमने और कढ़ाई में अपना ऑयल डाल लिया है और ये हम जो हमने आलू कट करके रखे थे वो इसके अंदर हमने ऐड कर दिए हैं। हमने स्क्वायर शेप में आलू को कट रहा है। इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। ये देखें, इस तरह करेंगे थोड़ा सा ऑयल में। इसके बाद हम नमक डालेंगे one teaspoon, red powder one teaspoon, लाल पिसी हुई मिर्चें, लाल कुटी मिर्चें वन टीस्पून। ये सारी चीज़ें हम डाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें इमली ऐड करेंगे जो इसको बड़ी ज़बरदस्त टेस्ट देगी। हम पकते हुए ही इमली डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से हमारे आलूओं के अंदर चला जाए। और थोड़ा सा हम लीमू डालेंगे। ये लीमू एक था, उसका हाफ डाला है हमने। इसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए हमने इसको डाला है। अब हम इसको सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इसको पकने देंगे ताकि ये जो हमारी ग्रेवी टाइप की बन गई है ना, ये जब्स हो जाए और इसका जो फ्लेवर है पूरा अच्छे से आलू के अंदर चला जाए, ठीक है। ये इस तरह से देखें, ये पक रहा है। ये थोड़ी ही देर में तैयार हो जाता है, इसमें कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि हमारे आलू तो गले हुए ही हैं ऑलमोस्ट। ये देखें, ये इस तरह से हमने इसको चलाना है थोड़ा सा ताकि हमारे आलू लगे ना नीचे। ये देखें, ये अब मसाला खुशक होने लगा है। ये हमारी ग्रेवी जो है वो बिल्कुल थिक हो चुकी है। ये देखें, ये फ्लेवर बहुत ही मज़े का आएगा इसका। ये देखें, ये हमारा बहुत ज़बरदस्त aloo chat हमारी तैयार हो गई है। ये देखें, ये देखें, हमने इसको निकाल के सर्व कर लिया अपनी डिश में। इसके ऊपर हम पापड़ी डाल रहे हैं।
ये देखें, ये क्रिस्पी क्रिस्पी हमने पापड़ी इसके अंदर ऐड कर दी है। ये देखें, ये हमारी पापड़ी इसमें डल गई है। इसके ऊपर हम हल्का सा हरा धनिया गार्निशिंग के लिए डालेंगे। ये देखें, ये झटपट हमारी चाट तैयार हो गई है। आप इसको बनाएं और Ramdan में एंजॉय करें, अपनी फैमिली को भी खिलाएं। आपको मेरा चैनल अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी ये रेसिपी। और मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।